हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Recipes Of Komal में आप लोगों का मैं स्वागत करती हूँ। तो अभी बारिश का मौसम चल रहा है तो क्यों ना कुछ चटपटा सा और कुछ टेस्टी सा बनाया जाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पोहे और आलू की बहुत ही यूनिक तरीके का नाश्ता। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरे वीडियो के नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को Subscribe कर लें और bell icon को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने 200 ग्राम के करीब poha ले लिया है। तो ये मैंने थोड़ा सा मोटा वाला poha लिया है। तो इसे अब हम जार में डाल देंगे और इसे अच्छे से अब हमें ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए इसे अब हम अच्छे से फाइन पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए, हमने बिल्कुल अच्छे से इसका फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल चावल के आटे के जैसा दिखता है। तो चलिए इसे अब हम एक कटोरे में निकाल लेंगे। तो सारा हमें इस तरीके से निकाल लेना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। और दो मैंने मीडियम साइज़ के बॉयल आलू ले लिया है और इसे अब हमें अच्छे से ग्रेट कर लेना है। मैंने छोटे वाले ग्रेटर का इस्तेमाल किया है, आप इसके जगह किसी और ग्रेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है जिससे आलू में लम्स ना रहे। तो चलिए इसे अब हमने ग्रेट कर लिया है। तो इसे अब हम पोहे में मिला लेंगे और इसमें अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ। और एक Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मैंने थोड़ा सा एक छोटा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल किया है, आधा छोटा चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने लिया है साबुत जीरा और स्वाद अनुसार अब हम डाल देंगे नमक। और इसमें एक छोटा चम्मच के करीब जीरा पाउडर का भी मैंने इस्तेमाल किया है और आधा छोटा चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें अजवाइन डाला है जिससे आसानी से डाइजेस्ट हो सके। और इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब कसूरी मेथी और इसमें अब हम डाल देंगे दो छोटा चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल। अगर जो आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें गाइस, एक Subscribe तो बनता है इस वीडियो के लिए, तो प्लीज़ एक Subscribe ज़रूर कर दें। तो इसको मैंने अच्छे से हाथों की मदद से मैश कर लिया है और इसमें अब हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर, जिससे कलर और टेस्ट काफ़ी बढ़ जाए। तो चलिए इसे अब हम मिला लेते हैं।
और जिस तरीके से हम आटे का डो तैयार करते हैं, उसी तरीके से इसका डो हमें तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने कितने अच्छे से इसका डो तैयार कर लिया है। और जिस तरीके से हम रोटी के लिए छोटी छोटी सी लोई लेते हैं, उसी तरीके से हमें छोटी छोटी सी लोई ले लेना है और हाथों की मदद से अच्छे से इसे गोल कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से कुछ इसे गोल कर लिया है। तो बस अब हमें इसे ज़्यादा गोल नहीं करना है। तो इसी तरीके से मैंने सभी को गोल कर लिया है। मैंने छः लोई तैयार कर लिया है और चलिए अब इसे हम बेल लेते हैं। तो एक मैंने लोई ले लिया है। अब इस पर हम थोड़ी सी आधा छोटा चम्मच के करीब मैं डाल दे रही हूँ कुकिंग ऑयल और इसे अच्छे से मिला लूँगी। तो ये देखिए मैंने अच्छे से लोई पे लगा लिया है। अब इसे हमें अच्छे से बेल लेना है। तो चलिए इसे अब हम बेल लेते हैं। वीडियो अच्छी लगे गाइस तो प्लीज़ मेरे वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से बेल लिया है और इसके साइड के हिस्से को अब हमें काट कर निकाल लेना है इस तरीके से, जिससे हम अच्छे से शेप दे सके। तो इसके जो साइड का हिस्सा है आप दूसरे लोई में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए ये कितना अच्छा एक शेप बन गया है। तो आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैंने कुछ इस तरीके का इसका शेप बना लिया है, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से बनकर रेडी हो गई है ना। तो इसी तरीके से अब हमें उप्स इस साइड में लगा हुआ था इसलिए मैं इसे हटा दे रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसी तरीके से सभी को तैयार कर लिया है। बस इसी तरीके से मैंने सभी को बनाकर रेडी कर लिया है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करते हैं। तो हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था। तो चलिए अब इसमें अब हम डाल देते हैं कुकिंग ऑयल। तो मैंने अढ़ाई सौ ग्राम के करीब कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल किया है और ये हल्का सा गर्म होने लगा है। तो इसे ज़्यादा गर्म ना करें। जब तेल हल्का सा गर्म होने लगे तो इसे आप इसमें डाल दें और मीडियम फ्लेम पे इसे आप इसे बनाएं अच्छे से। तो देखिए कितने अच्छे से ये फूलने लगा है, आप देख सकते हैं। देखिए ये काफ़ी टेस्टी लगती है गाइस, एक बार आप ज़रूर इस तरीके से बनाकर देखें और इसे चाय के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और ये बहुत इजी तरीके से बनकर रेडी भी हो जाती है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। तो चलिए अब इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो मैं आपको दिखा भी दे रही हूँ इसका कलर कितना अच्छा आया है। ये देखिए ये एक मेरा गिर गया था तो उसे मैं उठा ले रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से ये तैयार हो चुकी है ना। तो इसी तरीके से मैंने बाकी भी तैयार करके रख लिया था। तो ये देखिए तो लग रही है ना टेस्टी। तो एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखें और मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि इसकी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए इसे अब हम तोड़ कर देख लेते हैं। ये देखिए कितने इजी तरीके से ये टूट भी जा रही है और काफ़ी मुलायम और काफ़ी टेस्टी लगती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।